वीडियो काफी जादा वाइरल और बहुत दुख की बात है कि जिस देश में आली शक्ति दिंदावाद के तुछ ऐसी घटला जब खड़ती है और वह भी ऐसी जगे पर महीला उपको अरुप से फिल लोगे हैं यहाँ जाएंगे हमारी कुछ हमारी कुछ हमारी कुछ हमारी मुझे थोड़ास भी आबास होता कि यह लोग मेरे साथ ऐसा गलत करने वाले थे मुझे पापा बस मुझे निकाल रहे थे और वो और ते मेरा मतलब रास्ता रोक रहे थी मुझे जाने नहीं दे रहे थी यहां तक कि जो रोड पे गाड़िया चल रहे थी मैंने खट-कटा क कि उनसे भीक मांगी कि मुझे बिठालो भईया प्लीज बिठालो वहां पे कमांडोस भी थे कमांडोस की गाड़ी थी जिसमें पुलीस लिखा था ब्लैक कलर की उन तक ने मेरी मदद नी की तो मुझे न यह जो चीजे हैं बोलते हैं कि नारी शक्ती जिंदाबाद और नार कि मतलब वह लड़की मर गई उसका रेप हो गया मर गई और वह लड़का उसे पत्थर मार रहा था उसकी वीडियो बनाने का लोगों के पास टाइम है बट यह नहीं कि उसका पथर चीन लो और उसको थपड़ मार के उसको निकाल दो जल लड़की की जान बचा लो कल को पर से गलत लड़की को भताया जा रहा है बट मैंने सुनाए कि मेरे सबोर्ट में यह सब लोग बट फिर भी मैं ही पोला चाते को कि मेरे साथ सामने हुई है मैंने देखी चीजे वो जिस तरह से में डुपट्टा कीच ने मुझे बोनट पे मारा है उन्होंने धक्का देख लोगों को पार्टी से निकाल देना चाहिए तभी हमारी पार्टी को एक नहीं दिशा मिलेगी मैं जिस तरह के समय है कि आपकर कही लोग थे कई भी मापने थे कि यह सब के दर्वाज करते हैं मदद मांगा कि आप प्रीज है और किसी ने मदद दी कर अपसर लोग ना आशा देखी तो चादा इंगर्शन है इस वह आपको आपकर देखा तो मेरे लिए खुद इतना शौ प्राटी के एकदम कारे लेके बाहर तो यह बहुती निंदनी है जो यह हुआ है यह अपराध है और मैं चाहती हूँ जैसे इनोंने अभी राहूल गांदी जी से और प्रेंका जी से रिक्वेस्ट बिकिया है और यह बहुत बड़ा फेस पार्टी का रही है इतना काम इनों इतनों साल किया है उसके बाद अपने बलबूते पे यहां तक पहुंचना और उसके बाद इनके साथ रोड पे ऐसा वहवार होना इनके पिता जी के साथ इनके स्टाफ के साथ तो मुझे यह लगता है कि इसके उपर बहुत जल्दी उनको एक्शन लेना चाहिए और मेरी भी इनके सपोर्ट में और इतना जल्दी हो सके इनको इसके मिलना चाहिए कि सपोर्ट भी आये और लीगली भी इनको सपोर्ट किया जहां तक मेरा मानना है इस तीज को और मैं अकेली नहीं हूं मेरे से पहले कितने लोगों ने उस पे F.I.R. किये है उस पे कंप्लेंड किये ब किया जहीं नहीं है अपने उपर ध्यान दे मुझे लगता है इस भारत का अगर एक एक बंदा यह सोचने लगे कि हाँ आज से मुझे दूसरे की मदद करनी है फिर चाहिए वो लड़की हो इस पेशल लड़की के लिए चलो आप एक परसें एक शराबी की मदद ना करो लड कि मदद करो अगर एक इनसान ये सोच लेता है कि मुझे मदद करने तो मुझे लगता है कि लड़की सुरक्षित है कि मुझे तो यह लगता है कि वह बहुत अच्छा काम कर रही है और मुझे लगता है कि specially जो हमारा महिला समाज है उनको इनके फेवर में खड़े होना चाहि किसी भी उसकी हुए है, मैं चाहती हूं कि वो इनके सपोर्ड में मैं है, मैं घुद इनको सपोर्ड करना चाहती हूं क्योंकि ये जितना अश्रक्षित महला भी हमें दिख रहा है, क्योंकि इनका तो अर्चना बहुत n 싸 si है, अगर इनके साथ ही हो सकता है, Toi तो एक आम महिला अगर वहाँ जाती है तो उनके साथ क्या वहवार हो सकते हैं और शायद आज आज आप सभी मीडिया भाईबेन जितने भी हैं वो अर्चना को सपोर्ट कर रहे हैं हम लोग अर्चना को सपोर्ट करें और मैं चाहती हूँ कि कल और लोग उठें इसके उपर बात करें और उनको पूरा का पूरा सपोर्ट मिले बट अगर एक नॉर्मल एक आम महिला के साथ ऐसा होता है तो आप वैसे ही देखते हो जैसे उन्होंने बताया कि एक लड़की को मार दिया जाता है और उसके उपर उसका वीडियो शूट करने का समय है बट उनको बचाने का समय नहीं है लोगों के पास और जैसे इन्होंने कल इन्होंने दरखास्त की लोगों से जो ये कमांडो की मैं सुन रही थी अब इनको तो कमांडो से इन्होंने रिक्वेस्ट किया पुलिस वैन वहां थी, उनसे रिक्वेस्ट किया, होटल वालों से रिक्वेस्ट किया, अगर इनको सुरक्षा पर दाननी हुई, जो कि एक नामी ग्रामी चहरा है, तो आम लड़की का क्या होगा हुगा? कि इस देश में जो ऐसे लोग हैं उनको हटा के एक नए लोगों को मोका मिले और पाटी पे जल्दी से जल्दी क्या होता है कि जैसे मैं नौर्मल एक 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 माह है वो अपना खाना पिना मतबहार काम करके पोचा जाड़ू करके घर में पैसा लाती है बट पती या तो वैसे ही पाटी, जो situation है, हमारी पाटी की हो गई है, राहूल गांधी जी इतनी महनत करते हैं, प्रिंका गांधी जी इतनी महनत करती हैं, बड़ संधीप जैसे लोग पूरी महनत पे पानी फेर देते हैं, तो मुझे लगता है कि नहीं, और आपको यह पिब बताना चाहती तो जैसे जगह पे मेरे साथ ये चीज़े हो सकती है, मीडिया के माध्यम से सारे चीज़े कल को मैं कोई भी इवेंट में जाती हूं, आप लोगों को पता ही है, कि इवेंट में जाने से पहले मुझे डालना पड़ता है, कि मैं इस तारीको फलाना दिन इतने बजे में यहां पे आ रहे हूं, कल को मेरे साथ कुछ भी हो सकता है, तो मुझे लगता है कि मैं तो सेफ नहीं हूं, क्योंकि आज ये इतना कर सकता है, तो शायद कल अपनी जॉब को बचाने के लिए ये उससे हद तक भी जा सकता है, क्योंकि जैसे कि उन्हों ने बताया कि अल्ड़ी उनक खत्रों की बात कर रहे हैं, तो कहीं पे भी कुछ भी पॉसिबल हो सकता है अभी, तो मेरी ये रिक्वेस्ट है, आपके मात्यम से कि इनको पहले सुरक्षा परदान की जाए, और फिर उसके बाद जो भी है, वो एक लीगल एक्शन इस पे लिया जाए, जो हाथसा हुआ है Thank you.